Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में समय, चाल और दूरी के प्रश्न देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक आदमी किसी स्थान को चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है, वह साइकिल से 16 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से लौटता है, इसकी पूरी यात्रा की औसत चाल क्या होगी? पुराना क्वेश्चन है, 2001 का पूछा हुआ, लेकिन ये औसत चाल वाले क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ये आपको मालूम होगा। औसत चाल पूछ रहा है, ठीक है, औसत चाल। तो औसत चाल बराबर जो फॉर्मूला होता है उसके मैं यहां लिखता हूं, ठीक है, two x y upon x plus y, note कर लेना, ठीक है। चलो, जो पहले वाली चाल है ना वो एक्स होती है और जो बाद वाली चाल है वो वाई होती है। टू इंटू एक्स आपका चार इंटू वाई आपका सोलह है। एक्स और वाई को जोड़ेंगे बटे में, तो एक्स आपका चार वाई आपका सोलह, दोनों को जोड़ देंगे तो बीस हो जाएगा, ठीक है ना। तो चार से बीस कट जाएगा पांच बार में, सोलह दूनी बत्तीस बटे में कितना पांच, कटा दो, पांच छिंग तीस, दो बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव लगेगा बीस हो जाएगा, पांच चौके बीस, यानी कि छह दशमलव चार, छह दशमलव चार दिया गया है सी ऑप्शन में। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। औसत चाल क्या होगी, छह दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, एक मोटर चालक 150 किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक स्थान के लिए 50 किलोमीटर पर घंटे की औसत चाल से जाता है तथा वापसी में 30 किलोमीटर की चाल से लौटता है, उसकी संपूर्ण यात्रा की औसत चाल बताइए क्या है। औसत चाल का फॉर्मूला मैंने अभी लिखवाया था, आपको याद नहीं हुआ है ना तो मैं फिर से लिख रहा हूं जिससे कि आपको याद हो जाए। टू एक्स वाई बटे में एक्स प्लस वाई, टू लिखना है, एक्स का मान, एक्स मैंने आपको क्या बताया, पहले वाली चाल आपकी एक्स रहेगी, बाद वाली चाल आपकी वाई रहेगी, ठीक है। तो 30 गुने 50 बटे में आ जाओ, दोनों को जोड़ दो, 50 और 30 80 हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया 80। अब इसको पहले हल कर लीजिए। इसको जब आप यहां पे पहले हल करोगे तो देखो यहां पे क्या निकल के आएगा, जीरो से तो ये जीरो कटा दूंगा मैं, एक दो से कटा दूंगा आठ को चार बार में, ठीक है, तीस पंजे डेढ़ सौ हो जाएगा, बटे में कितना है चार रहेगा। अब चार से मैं इसको कटाता हूं, चार से कटाऊंगा ना तो चार त्रिक का बारह, तीन बचेगा तीस, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा बीस, चार पंजे बीस, सैंतीस दशमलव पांच, औसत चाल सैंतीस दशमलव पांच किलोमीटर प्रति आवर। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखो आप सोचोगे कि हमें ये 150 किलोमीटर दिया गया था, इसका तो कहीं पे इस्तेमाल नहीं किया, इसकी कोई जरूरत नहीं थी, ये तो आपको गुमराह करने के लिए दिया एग्जामिनर ने। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, रानी अपने कुल यात्रा मार्ग को तीन समय हिस्सों में बांटकर उन्हें 40, 30 एवं 15 किलोमीटर पर आवर की चाल से तय करने का निश्चय करती है, तो यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या है?
औसत चाल पूछ रहा है। अब यहां पे आपको ध्यान देना है, ये पहले वाला औसत चाल नहीं है, इस बार औसत चाल अलग है, क्योंकि तीन चाल है आपके पास, एक चालीस की चाल, दूसरी तीस की चाल, तीसरी पंद्रह की चाल। पहले जो दो क्वेश्चन देखे थे उसमें दो चाल थी, पहली चाल एक्स दूसरी वाई, लेकिन इसमें तीन है। तो देखो जब तीन चाल रहती है ना तो तीन आता है। पहले वाले क्वेश्चन में दो चाल थी तो दो आ रहा था, यहां पे, यहां तीन चाल है तो तीन आता है। एक्स वाई जेड बटे में क्या आएगा, एक्स प्लस वाई, ठीक है, एक्स प्लस वो X Y sorry X into Y आता है, हाँ X into Y plus Y into Z plus Z into X, ठीक है। ये फॉर्मूला नोट कर लेना, अभी मुझसे भूल हो रही थी क्योंकि बहुत समय के बाद ये फॉर्मूला मैं रिपीट कर रहा हूं यहां पे, तो आप इनको सबको तैयार कर लीजिए। चलिए आप करोगे ना थ्री इंटू एक्स पहले वाली चाल मतलब कि चालीस, वाई दूसरी चाल मतलब तीस, जेड तीसरी चाल मतलब पंद्रह, लिख देता हूं एक्स वाई और ये है जेड। अब बटे में क्या आएगा, एक्स गुने वाई, यानी कि एक्स और वाई दोनों का गुना, चार तिया बारह और दो जीरो मतलब बारह सौ, फिर प्लस का साइन, अब वाई और जेड पंद्रह तिया पैंतालीस और एक जीरो चार सौ पचास प्लस जेड और एक्स का मल्टीप्लाई, एक्स और जेड का तो पंद्रह चौके साठ और एक जीरो यानी कि छह सौ किलोमीटर प्रति आवर। अब देखिएगा ऊपर तो तीन गुने चालीस गुने तीस गुने पंद्रह है, पटे में ये प्लस वाली संख्या को जोड़ो, बारह सौ, छह सौ, अठारह सौ, चार सौ, बाईस सौ, बाईस सौ पचास हो जाएगा। बाईस सौ पचास हो गया ना। अब इनको हम क्या करेंगे, कटा लेते हैं। बाईस सौ पचास हो रहा है, इसको आप कटाएंगे तब इसका आंसर सही आएगा। देखो सबसे पहले तो एक जीरो से मैं यहां पे एक जीरो काट देता हूं, कोई सा भी काट दूं, चाहे ये वाला काट दूं। पंद्रह से दो सौ पच्चीस पंद्रह बार में कट जाएगा, ठीक है। तीन से पंद्रह कट जाएगा पांच बार में, पांच से चालीस कट जाएगा आठ बार में, आठ तिया चौबीस, चौबीस किलोमीटर प्रति आवर ये आपका सवाल हो जाएगा जो कि पहले ऑप्शन में दिया है। समझ में आ गया ना। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कार तीन किलोमीटर की चाल क्रमिक विस्तार को दस किलोमीटर प्रति आवर, तीस किलोमीटर प्रति आवर, साठ किलोमीटर प्रति आवर की चाल से तय करती है, तो उसकी औसत गति क्या है। देखो दूरी तीन किलोमीटर की है, इस तीन किलोमीटर की दूरी को वो तीन चालों से तय करती है। पहली चाल दस की, दूसरी तीस की, तीसरी आपकी साठ की। पहली चाल दस की, दूसरी चाल तीस की, तीसरी चाल साठ की, इन चालों से दूरी को तय कर रही है। दूरी कितनी है, तीन किलोमीटर की, तो तीन से मैं क्या करूंगा, डिवाइड कर दूंगा। चलिए औसत चाल पूछ रहा है ना, औसत गति, तो औसत गति का फॉर्मूला तो मैं आपको बता ही चुका हूं भाई, औसत गति का तो मैं फॉर्मूला आपको बता चुका हूं।
एक दो तीन, तीन चाल है ना, तो औसत गति का फॉर्मूला पिछले क्वेश्चन बताया था, तीन चाल है तो तीन आएगा, into X into Y into Z, मालूम है ना, बटे में एक्स वाई प्लस का वाई जेड प्लस का जेड एक्स, यही तो था। चलो थ्री इंटू एक्स आपका कितना है दस, वाई आपका तीस और जेड आपका साठ है, यही तो है। एक्स वाई, ये एक्स लिख देता हूं, ये वाई और ये जेड, एक्स और वाई का मल्टीप्लाई दस दिया दस, तीन एकम तीन लिख दो और दो जीरो तीन सौ हो जाएगा, प्लस वाई जेड छह तीन अठारह मतलब अठारह सौ हो जाएगा, प्लस जेड एक्स छह कम छह मतलब छह सौ हो जाएगा। अब इनको सबको जोड़िए, ऊपर कितना है तीन गुने दस गुने तीस गुने साठ, बटे में जोड़िए तीन सौ अठारह सौ इक्कीस सौ, इक्कीस सौ में जोड़ेंगे छह सौ तो हो जाएगा सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ हो जाएगा। दो जीरो से ये दो जीरो आप कटा सकते हो, तीन निम सत्ताईस कट जाएगा, तीन त्रिक का नौ कट जाएगा, तीन दूनी छह कट जाएगा, दस दूनी बीस हो जाएगा, सवाल खत्म हो जाएगा। बीस किलोमीटर प्रति आवर, ये आपके सवाल का सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक आदमी यात्रा पर पहले 240 किलोमीटर 40 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से सफर करता है और दूसरे 240 किलोमीटर 60 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से यात्रा तय करता है, तो 480 किलोमीटर का औसत चाल क्या होगा? औसत चाल, औसत चाल के मैंने आपको बता दिया, अगर आपके पास दो चाल हैं तब भी बता दिया और तीन चाल हैं तब भी बता दिया। यहां पे दो चाल हैं, पहली चाल 40 की है, दूसरी चाल 60 की है, तो दो चाल है ना तो दो लेंगे, ठीक है ना। पहली चाल यानी कि x इंटू वाई, पहले पूरा ही फॉर्मूला लिख देता हूं, x प्लस वाई, दो इंटू एक्स आपका 40 है इंटू वाई आपका 60 है, एक्स और वाई दोनों को जोड़ोगे तो ये 100 हो जाएगा, ठीक है, 100 हो जाएगा। कर लो सवाल को खत्म, दो जीरो से आप दो जीरो कटा दो, दो चौके आठ, आठ छह अड़तालीस, तो औसत चाल हो जाएगी 48 किलोमीटर प्रति आवर की, जो कि मेरे पहले ही ऑप्शन में दिया गया, दिया गया कि नहीं दिया गया, सवाल खत्म हो गया। तो आप आसानी से कर पाओगे। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कार द्वारा 124 किलोमीटर की दूरी तय करने में 4 घंटे लगते हैं। हमारे पास दूरी भी है, समय भी है, लेकिन चाल नहीं है, तो पहले चाल निकालनी चाहिए। चाल बराबर दूरी बट्टे समय होता है, ठीक है। दूरी है 124 की, समय है 4 घंटे का, ये किलोमीटर में है, समय घंटे में, तो चेंज नहीं करना, कटा दो, चार त्रिक्का बारह, चार एकम चार, तो जो चाल आ गई ना वो 31 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से आ गई।
है ना, इकतीस किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से आगे। बोला है यदि उसकी चाल नौ किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दें, पहले से इकतीस आई है, इसको हम नौ किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दें तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी, ठीक है ना, इतनी बात। अब बोला है 625 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, समय पूछ रहा है भाई, तो समय बराबर दूरी बट्टे चाल, दूरी दी गई है 625 की, चाल हमारे पास 40 है, ठीक है, कटा लीजिए इसी को, पांच से कटाऊंगा पहले, पांच से कटाऊंगा, पांच एक कम पांच, एक बचेगा बारह, पांच दूनी का दस, दो बचेगा पच्चीस, पांच पच्चीस पच्चीस, और पांच से इसको कटाऊंगा, पांच अट्ठे चालीस, आठ बार में जाएगा। अब आठ से कटा दो भाई, आठ एकम आठ, चार बचेगा पैंतालीस, आठ पंजे चालीस, पांच बचेगा तो पांच ऊपर बटे में आठ, तो पंद्रह पूर्णांक पांच बटे आठ घंटे का समय लगेगा। देखो किस ऑप्शन में, पहले ही ऑप्शन में, पहला ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही जवाब। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, एक छात्र अपने घर से विद्यालय दो बट, दो पूर्णांक एक बटे दो किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाता है तो पांच मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह तीन पूर्णांक एक बटे दो किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाए तो सात मिनट पहले पहुंच जाता है। तो छात्र के घर से विद्यालय की दूरी क्या होगी? ये सवाल आपने बहुत बार एग्जाम में देखा होगा। अब इसको करने के जो तरीके हैं ना, बहुत सारे हैं, सब अब अपने अपने तरीके से बताते हैं। मैं जो तरीका आपको बता रहा हूं ना, सबसे बेस्ट ए बी टी बटे में ए माइनस बी, ये क्या है? ए पहले वाली चाल गुने बी दूसरी वाली चाल गुने टाइम बटे में दोनों चालों का अंतर, ठीक है। चलो पहली चाल कितनी है, दो पूर्णांक एक बटे दो का मतलब है ढाई, तो ढाई को हम टू पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, इंटू जो दूसरी वाली चाल है वो तीन पूर्णांक एक बट्टे दो यानी कि साढ़े तीन, तो मैं इसे तीन पॉइंट फाइव लिख सकता हूं, ठीक है ना, लिख सकता हूं। यहां तक किसी को कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए बटे में आ जाइए, मैं यहां से पॉइंट को हटाऊंगा तो पॉइंट के स्थान पे बना जाएगा। पॉइंट के बाद देखो एक संख्या है तो एक जीरो, यहां पे भी एक संख्या तो एक जीरो, तो मतलब दो जीरो यहां पे आ जाएंगे। क्लियर है ना, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं हो जाएगी यहाँ पे, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होगी। अब देखिए इनटू टाइम, टाइम हमारे पास कितना है भाई, टाइम भी तो लेना है। टाइम हमारे पास कितना है, देखो पांच मिनट यहां लगते हैं, सात मिनट यहां, दोनों को जोड़ोगे बारह, ये मिनट है और ये घंटा था, तो साठ से डिवाइड कर दोगे आप इसमें, कर दोगे कि नहीं, क्या करोगे आप इसमें, साठ से डिवाइड करोगे, ठीक है। अब साठ से डिवाइड करोगे, मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं, मैंने बोला था ए बी टी बटे में चालों का अंतर, तो देखिए यहां पे चाल कितनी है ढाई, यहां पे चाल कितनी है साढ़े तीन, तो एक का ही तो अंतर है, तो बटे में एक लिखो चाहे मत लिखो, एक लिखोगे तब भी फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए मैंने एक नहीं लिखा था। अगर मैंने ये एक यहां पे लिख लिया है, चालों का अंतर मैंने एक यहां लिख लिया है, पॉइंट को हटाओगे, पॉइंट के बाद एक संख्या यहां पे, एक संख्या यहां पे, दो जीरो वैसे भी आ जाएंगे, ठीक है। तो एक चाल का अंतर था, अगर ज्यादा होता तो यहां पे जरूर लिखना होता। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ये हो गया मेरे पास 25, दशमलव हटने के बाद ये हो गया 35। तो 25 से 100 को मैं चार बार में कटा सकता हूं, 4 से 12 को तीन बार में कटा सकता हूं, और 3 से 60 को मैं 20 बार में कटा सकता हूं। कटा सकता हूं कि नहीं? ये कितना 35 और ये कितना है 20, पांच सत्ते पैंतीस, पांच चौके बीस, सात के बटे में चार आ गया, चार से कटाऊंगा चार एक कम चार, तीन बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव तीस हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा बीस हो जाएगा, तो चार पंजे बीस, तो एक दशमलव सात पांच किलोमीटर। तो विद्यालय की दूरी कितनी होगी एक दशमलव सात पांच, यानी कि पौने दो किलोमीटर हो गया, ये इतनी दूरी हो जाएगी। तो ये प्रश्न बहुत आसान है। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें और शेयर जरूर कर दें भाई, इतना काम जरूर करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।